नमस्ते आज की हमारी विडियो है टेन मिनिट्स रीबूट यह रीबूट है अगर आपने अपने पूरे दिन में बहुत ही जादा काम किया है या काफी तनाव आ चुका है तो इस विडियो को देखने के बाद आप अपने आपको रिलाक्स कर सकते हैं इसके साथ साथ और उसक किसी कुरसी पर बैठ जाए कमर को सीधी रखें उसके साथ साथ या फिर आप जमीन पर बैठ जाए या फिर अगर आप लेट सकते हैं तो लेट जाए अपने हाथों को खुला रखें लेकिन जो लोग बैठे हैं आप अपने उंगलियों को इस तरह से जोड सकते हैं क्योंकि कि हमें अभी अपने अंदर एक एनरजी जागरित करनी है तो इन्हें अपने सामने रख लीजिए चाहे आप किसी भी तरह से रखें अपने आपको एक आरामदायक स्थिती में जाने दीजिए कोई भी टाइट कपड़े ना पहने अपनी बेल्ट अगर उतार सकते हैं तो बहत एक लंबी गहरी सास भरिये और उसे अपने शरीर में पूरी तरह बहजने दीजिए और अब इस सास को अपने मुह से छोड़ दीजिए एक और लंबी गहरी सास लीजिए उसके साथ साथ अपनी कमर पर ध्यान दे कि आपकी रीड की हड़ी पूरी तरह से सीधी हो रही है सास को अंदर रुके और अब धीरे धीरे सास को मुझ से छोड़े और जैसे जैसे सास को बाहर छोड़ रहे हैं शरीर से सारा तनाओ बहने दे शरीर को ढीला होने दे अराम से जहां पर भी आप बैठे हुए हैं लेटे हुए हैं वहाँ पर इस शरीर को नीचे की तरफ हलका गिरने दे एक और लंबी गहरी सास भरिये और इसे अंदर रुकते हुए इस सास को अपने शरीर में हर कोने तक जाने दीजिए जिससे कि कहें पर भी किसी भी तरह का अंधकार हो वो अब इस उजाले से इस प्रकाश से भढ़ जाए जीवन के प्रकाश से भढ़ जाए और अब इस सास को धीरे धीरे छोड़ दीजिए और सारे तनाओ को बाहर जाने दीजे अपना ध्यान अब अपने पेरों की तरफ ले जाएं अपने तलवों पर एडियों पर यहाँ पर जमा किसी भी तरह का तनाओ महसूस करें और अब हलके से सांस को नाक से छोड़ते हुए अपने पेरों को बिल्कुल ढीला जोड़ दे रिलाक्स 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 सांस निरंतर आने दीजे देखिए कि आपकी सांस की गती हलकी है या तेज है इसे हम किसी भी तरह से कंट्रोल करने की कोशिश नहीं करेंगे सांस को खुद बखुद अंदर आने और बाहर जाने दीजे अब अपना ध्यान अपने दाई टांग दाई घुटने पिंडली उपड़ ले जाए किसी भी तरह का तनाव मास पेशियों में अगर महसूस है तो अब इसको पूरी तरह से हलका छोड़ दे और ढीला छोड़ दे अपने बाए पैर को महसूस कीजे घुटनों को पैरो को और अब यहाँ पर भी किसी भी तरह का तनाव हो तो इसको ढीला छोड़ दीजे हलका होने दीजे अपने शरीर को और महसूस कीजिए कि अपने पैर आपके पैर अपने इस जमीन से जुड़कर सारे तनाव को नीचे की तरफ बहाए जा रहे हैं जैसे शरीर से कोई चुमबक ये तरीके से सारे तनाव को नीचे की तरफ खीच कर जमीन में खत्म कर रहा है अपना ध्यान अपने पेट पढ़ ली जाएं अपने कमर के निचले हिस्से पढ़ ली जाएं और इस हिस्से में किसी भी तरह करतना हो चाए पेट में या कमर पर तो उसको भी सांस के साथ बाहर जाने दीजिए एक लंबी गहरी सांस के साथ इस पूरे हिस्से को प्रकाशित होने दीजे और इसे और हलका होने दीजे अपना ध्यान अपने शरीर अपने कमर के उपरी भाग मर ले जाएं अपनी छाती में अपने पेट पे अपने कंधों में अपने रीड की हड़ी के आसपास की सारी मासपेशियों पर ध्यान दे और द देखिए कि किस तरह से जैसे ही आपने इन पर ध्यान दिया है, ये हलका होने के लिए तैयार हो गई हैं और एक लंबी गहरी सांस भड़ते हुए, इसे बिलकुल पिघल जाने दीजिए, किसी भी तरह का तनाव यहां पर हो से पिघल जाने दीजिए, अपना हाथ अपने दोन तो इन कंधों को भी नीचे गिरने दीजिए, हलका होने दीजिए, अपने हाथों को भी नीचे की तरफ बहने दीजिए, और देखिए किस तरह से आपके हाथों में खूल का प्रवा हो रहा है, हमास पेशियों का, क्या तनाव आपको यहां पर महसूस हो रहा है, उसको भी बिल्कुल ढीला छोड़ दीजिये, देखिए कि अब सांस की गती क्या है, आप सांस पेट तक ले रहे हैं या छाती तक, या रीड की हड़ी के बिल्कुल निचले भाग तक, और अभी भी सांस को कंट्रोल करने की कोई जरुवत नहीं है, अपना ध्यान अपनी गर्दन पर ल बोलने से हो, उसको अब धीला छोड़ दे, देखिए आपके गले की मास पेशियां विल्कुल आराम दायक तरीके से, रिलाक्स होती जा रही हैं, अपना ध्यान अपने जब्रे पर ले आएं, अपने जब्रे को भी धीला छोड़ दे, दातों को भीचे नहीं, दातों को भी हलका छोड़ दे, चेहरे में एक प्रकाश महसूस करें, जो अब आपके पूरे चेहरे पर चढ़ रहा है, जैसे सारी सांस आपके चेहरे पर प्रकाशित कर रही है, अलग ही तरीके से, आप बिल्कुल शान्त हो रहे हैं, अपना ध्यान अपने माथे पर, अपने भाऊं पर लेजाएं, और देखिए कि यह भाऊं रिल्क्स हो रही हैं, माथे को भी रिल्क्स कर दे, अपने आँखों पर धियान दीजिए और देखिए कि आँखे सिर्फ और सिर्फ अंदर की तरफ देखना चाह रही हैं, एक बार फिर अपनी पूरी सांस पर ध्यान दीजिए और देखिए कि किस तरह से सांस नाक के सामने से अंदर जा रही है और अपने आप बाहर आ रही है सांस की गती को और गहरा और धीमा होते हुए देखिए देखिए कि सांस अब आपके नाक से होते हुए माथे तक होते हुए आपके फेफ़ों में और फूरे पेट तक जा रही है पेरों तक जा रही है पूरे शरीर में एक तरहा की एक आग्रता आने लग गई है हाथों से लेके पेरों तक सर से लेकर कमर के आखरी भाग तक एक तरहा की एक आग्रता आपके शरीर के बीच में आ गई है जब ये एक आग्रता हम में आ जाती है तो हम किसी भी काम को और अच्छे से कर सकते हैं हर काम के अंदर एक खुबसूर्ती आने शुरू हो जाते ही है हमारा ध्यान जब एक अत्रत हो जाता है तो हम मामूली काम को भी बहुत ही खास रूप से पेश कर सकते हैं और आज हम वही कर रहे हैं अपने शरीर के अंदर उस दिव्व शक्ती से कहें जो इस शरीर को निरंतर चला रही है बिना आपके किसी कमांड के बिना आपके किसी आदेश के जो आपके शरीर को निरंतर खुबसूरती से चलाती जा रही है उस दिव्व शक्ती से कहें कि आप जो भी काम आज करने जा रहे हैं उसमें आप पूरी तरह से एकाग्र होके ध्यान से बहुत ही खुबसूरती और बहुत ही खुश मिजाज होके काम कर सकें और उसके लिए आपका शरीर के सारे भाग, सारे शरीर आपका उसमें आपकी मदद करेगा और उसके लिए आप जो ये सांस ले रहे हैं वो भी आपका साथ देगी हर सांस के साथ अपने आपको जागरत होतावा महसूस करें हर सांस के साथ अपने अंदर एक नहीं एक नई शक्ती एक नई फूर्ती महसूस करें हर सांस के साथ अपने आपको पूरी तरह से एक आगर महसूस करें अपने अंदर वो प्रेड़ना महसूस करें जो आपके शरीर के अंदर अब पूरी तरह से भर रही है जो भी काम आप आज करना चाह रहे हैं सिर्फ उस पर ध्यान दे और उसको अपनी पूरी शिद्दत से पूरी शांती पूर्वक पूरी सत्भावना से करेंगे और उसके लिए अब आपके शरीर में और शक्ती बढ़े जा रही है अपनी रीड के हड़ी के निचले हिस्से में महसूस करें एक तरह की उर्जा अब धीरे धीरे उपर चड़ रही है आपकी सास के साथ सास अंदर लेते हुए वो उड़ जा ऊपर की तरफ चड़ रही है कमर को और सीधा करते हुए लंबी गहरी सास अंदर भढ़ते हुए अपने शरीर को और शांत महसूस करते हुए मगर उसी समय पूरी ताकत, पूरे स्वस्थ तरीके से अपने शरीर को उठाते हुए हम धीरे धीरे वापस आएंगे जिससे हम अपने अगले काम के लिए पूरी तरह से तैयार हैं और जब भी आप अपने आपको इस तरह की शांस्तिती में लाएंगे आपका ध्यान दसकुना और बहतर हो जाएगा और आप कोई भी काम और अच्छे तरीके से उन्दा तरीके से कर पाएंगे धीरे धीरे सारी शक्ति को अपने अंदर समाते हुए चेहरे पर एक मुस्कान आने दे लंबी गहरी सांस को फिर से लें सांस को पूरे शरीर में फैलने दें और मैं जैसे जैसे दस से लेकर एक तक की गिंती करूँगी अब हम धीरे धीरे अपने बहुत एक जिंदगी में वापस आएंगे इस उर्जा के साथ जो हमें सारे काम बहुत ही अच्छे दिल्चस्पी से दिल से स्फूर्ती से करने में मदद करेगी दस शरीर की सारी शक्ती के बारे में वाकिफ होते हुए नौ अपने कमर को महसूस करते हुए कि रिड़ की हड़ी किस तरह से सीधी है आठ अपने अंदर एक तरह की शानती महसूस करते हुए साथ छे अपने आस पास के वातावरन को समझते हुए उसको शुक्री यादा करते हुए और आगे बढ़ते रहें पांच चेहरे पे मुस्कान जारी रखे चार, तीन, अपने शरीर के अंदर एक तरह का नया प्रकाश महसूस करें जो आपकी आज पूरे दिन सहायता करेगा दो, अपने शरीर को वापस महसूस करें पूरी तरह से वो शानत हो चुका है और एक, अपने दोनों हथीलियों को आपस में रगड़ें और इसे अपनी आँखों पे लगाएं एक और आँखे खोलें वल्कम बाक, वल्कम बाक, वल्कम बाक आशा है अब इसके बाद आप एक बहुत ही अच्छे ताजे मन से अपने काम को निरंतर करते रहेंगे और ये वीडियो आप कभी भी यूज़ कर सकते हैं धन्यवाद